नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका India News Sports में। मैं हूं मयंक और वर्ल्ड कप इस बार जो भारत में खेला जाने वाला है, भारत का पहला मुकाबला जो है वो 8 अक्टूबर को australia के खिलाफ चेन्नई में होगा और उसको लेकर सौरव गांगुली जो कि BCCI के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं, उन्होंने यह बयान दिया है कि उनके हिसाब से india पाकिस्तान से भी बेहतर मुकाबला है जो india australia के बीच में होता है वर्ल्ड कप में। और उन्होंने ये कहा, उसका ये उन्होंने रीजन दिया है कि india पाकिस्तान के मैचेस बहुत ओवर हाइप्ड होते हैं, मतलब बहुत ज्यादा उनको हाइप किया जाता है, बहुत ज्यादा उनसे आशंकाएं, मतलब बहुत ज्यादा उनसे उम्मीदें रखी जाती है india पाकिस्तान के मैचेस से। लेकिन क्योंकि पिछले कुछ वर्ल्ड कप से हमने देखा है कि india पाकिस्तान के मैचेस बिल्कुल वन साइडेड होते हैं, तो इसीलिए सौरव गांगुली ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पिछले कुछ वर्ल्ड कप से देखा जा रहा है कि दोनों ही टीमों के बीच में जो मुकाबला होता है भारत और पाकिस्तान के बीच में, वो बहुत वन साइडेड होता है, तो वो मजा जो है वो खत्म हो चुका है। और भारत और australia के मैचेस अगर आप देखें वर्ल्ड कप में तो बहुत इंटरटेनिंग होते हैं, बहुत मजेदार होते हैं, बहुत क्लोज होते हैं। तो इस पर अगर मैं चर्चा करूं तो मेरे हिसाब से तो देखिए, अगर प्रीवियस अगर वर्ल्ड कप के बारे में बात करें, 2015, 2019 में हमने australia को हराया था, वो मुकाबला बहुत ही मजेदार था, शिखर धवन ने बहुत शानदार शतक बनाया था वहां पर। 2015 में हमने सेमीफाइनल से australia से मुकाबला हारा था, वहां पर स्टीव स्मिथ ने बहुत शानदार शतक लगाया था। और उससे पहले 2011 में हमने क्वार्टर फाइनल में australia को हरा के उनके जो डोमिनेंस था पिछले दशक का उसे हमने खत्म किया था, जहां हमने 2011 में उन्हें क्वार्टर फाइनल में हराया था। और उससे पहले 2003 में हमने फाइनल में उनसे हार झेली थी, जहां पर गिलक्रिस्ट ने बहुत शानदार पारी खेली थी। तो अगर देखा जाए तो बिल्कुल, अगर स्टैट्स के हिसाब से देखा जाए तो india australia का जो मुकाबला होता है वर्ल्ड कप में, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा जो बैटल है वो क्लोज होता है, लेकिन भारत पाकिस्तान का मैच वो एक इमोशन है भारतीय फैंस के लिए और पाकिस्तान के फैंस के लिए, दोनों मुल्कों के फैंस के लिए वो एक इमोशन है। और ओवर हाइप तो छोड़िए, उसे ओवर हाइप होना चाहिए क्योंकि इतना इमोशंस उसका, इतने इमोशंस जुड़े हुए हैं उस मुकाबले के साथ दोनों ही मुल्कों के फैंस के लिए। और एक प्रॉपर बैटल ग्राउंड वाला माहौल जो होता है वो भारत पाकिस्तान ही देता है, भले ही मुकाबला वन साइडेड ही क्यों ना हो, लेकिन जो बैटल ग्राउंड वाला जो माहौल होता है प्रॉपर कि भाई आप एक जंग के मैदान में है, वो फीलिंग सिर्फ india और पाकिस्तान के बीच में ही आती है। तो ठीक है, india australia में मानता हूं मुकाबले क्लोज होते हैं वहां पर और अच्छे मुकाबले होते हैं, क्रिकेटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छे मुकाबले होते हैं, लेकिन जो इमोशन भारत और पाकिस्तान दे सकता है वो कोई दूसरी राइवलरी आपको नहीं दे सकती है। तो 8 अक्टूबर भारत australia से खेलेगा ही, वो तो चलिए मजेदार मैच होगा ही, लेकिन पूरे देश, पूरे मतलब देश क्या पूरी दुनिया को इंतजार है तो 15 अक्टूबर जब भारत और पाकिस्तान होंगे आमने सामने अहमदाबाद के मैदान में वर्ल्ड कप में, और देखना हो ये होगा कि कौन सी टीम यहां बाजी मारती है। तो आपको क्या लगता है कि आप सौरव गांगुली से सहमत हैं, india australia ज्यादा बेटर मैच है, india पाकिस्तान ज्यादा बेटर मैच है? हमें कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।